आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम खबरें। चुप बैठो, खाली जिंदाबाद के नारे से कुछ नहीं होगा, खामोश रहो। पटना में कांग्रेस कार्यकर्ताओं से बोले खड़गे। जी हाँ, विपक्षी दलों की बैठक में शामिल होने के लिए पटना पहुंचे कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का पार्टी नेता और कार्यकर्ताओं ने जोरदार तारीफ से स्वागत किया। खड़गे ने पार्टी दफ्तर में कांग्रेस कार्यकर्ताओं को संबोधित भी किया। इस दौरान जब कांग्रेस कार्यकर्ता नारेबाजी कर रहे थे तो खड़गे नाराज हो गए और उन्होंने नेताओं कार्यकर्ताओं को हिदायत भरे अंदाज में कहा, चुप बैठो, चुप बैठो, खाली वीर जिंदाबाद के नारे से कुछ नहीं होगा, खामोश रहो थोड़ा। जी हाँ, राहुल गांधी को दिया बैठक का श्रेय। पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए खड़गे ने आगे कहा, हम सारे विपक्षी पार्टी के लोग एक हैं। राहुल गांधी जी ने पहला कदम उठाया और हम सब मिलकर बीजेपी के खिलाफ लड़ेंगे। ये राहुल जी का कदम था। राहुल जी ने ये मीटिंग के लिए कहा था, हम सब आज यहाँ आए हैं। जी हाँ, कार्यकर्ताओं से कही ये अपील। खड़गे ने कहा, हमारी पार्टी के जो उसूल है, हमारी पार्टी को जो विचारधारा है, इसको बिहार कभी नहीं छोड़ सकता और अगर बिहार में हम जीत गए तो सारे हिंदुस्तान में हम जीत जाएंगे। इसलिए मैं आप सबसे अपील करता हूं कि congressparty को जिताइए, मिलजुल कर काम करिए, चले आपके बीच कुछ मतभेद भी हो तो किनारे करिए। देश आपका काम लोकतंत्र और संविधान को बचाने का है। अपने हकों को बचाने के लिए आपको लड़ना होगा और सबको एकजुट करना होगा। जी हाँ, राहुल ने कही ये बात। वहीं कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने पार्टी सम-, पार्टी वर्कर्स को संबोधित करते हुए कहा, हिंदुस्तान में विचारधारा की लड़ाई चल रही है। एक तरफ कांग्रेस की भारत जोड़ो वाली विचारधारा है और दूसरी तरफ आरएसएस की भारत तोड़ो वाली विचारधारा है और इसलिए हम आज बिहार में आए हैं। congressparty को जो डीएनए है वो बिहार में है। आपने हमारे भारत जोड़ो यात्रा में बहुत मदद की है। मैं जिस राज्य में भी गया वहाँ बिहार के लोग हमारे साथ चले, अपने यात्रा में हमारी मदद की, क्योंकि आप विचारधारा को मानते हो और गहरी तरह से समझते हो। बीजेपी हिंदुस्तान को तोड़ने के और नफरत फैलाने का काम कर रही है, जबकि कांग्रेस मोहब्बत में विश्वास करती है। यूपी पुलिस भर्ती में 20% महिलाओं का हिस्सेदारी अनिवार्य, सीएम योगी। जी हाँ, यूपी के पुलिस भर्ती में 20% महिलाओं की हिस्सेदारी अनिवार्य की कर दी गई है। यूपी में सीएम योगी ने कहा कि डबल इंजन सरकार महिला सुरक्षा, सम्मान व सशक्तिकरण के लिए प्रति प्रतिबंध है। जी हाँ, महिला सशक्तिकरण में बढ़ावा देने के लिए पीएसी बटालियन में ये महिलाओं को भी जगह मिलेगी। इसके लिए महिला बटालियन की स्थापना की जा रही है। बता दें कि बात सीएम ने गुरुवार को गोरखपुर में एक सामूहिक विवाह कार्यक्रम में कहा। जी हाँ, सीएम ने कहा कि साल 2017 तक यूपी पुलिस में महिला पुलिसकर्मियों की संख्या 10,000 थी। इस समय ये संख्या 40,000 है। सिर्फ छह सालों में ये संख्या चार गुना हो गई है। जी हाँ, महिला बटालियन की स्थापना इस तरह है कि अभियान को गति देते हुए गोरखपुर में पीएसी की महिला बटालियन की स्थापना तेजी से की जा रही है। समारोह के दौरान योगी ने डेढ़ हजार जोड़ों को आशीर्वाद दिया और कहा कि बेटियों के जन्म में लेकर लेकर पढ़ाई तक की किसी को चिंता नहीं करनी है। वहीं पीएम मोदी ने आगे कहा कि दहेज कृपथा कृपता के खिलाफ सामूहिक विवाह योजना सकारात्मक अभियान, इस इस अभियान में पूरे समाज को एक साथ होना चाहिए। सीएम योगी ने बताया कि सरकार ने पिछले छह सालों में दो लाख से ज्यादा शादियां करवाई है। जी हाँ, जल्द जारी होगा नोटिफिकेशन। जी हाँ, बता दें कि हाल ही में यूपी पुलिस कांस्टेबल के पाँच लाख दो हजार छह सौ निन्यानवे पदों और सब इंस्पेक्टर के दो लाख चार हजार छह सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती के लिए नोटिस जल्द जारी किया जाएगा। यूपी सरकार ने कहा कि ये नोटिफिकेशन 15 जुलाई तक जारी होगा। दिग्विजय सिंह का आरोप, मंत्री गोविंद राजपूत के इशारों पर तुड़वा दिए दलितों के पीएम आवास। जी हाँ, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह और बुलडोजर की एंट्री एक बार फिर मप्र की राजनीति में हुई है। मामला सागर जिले के सुर्खी विधानसभा से जुड़ा हुआ है, जहां प्रशासन ने रैपुरा गांव में दस अहिरवार समाज के पीएम आवास योजना में बने मकानों को अतिक्रमण बताकर तोड़ दिया। देखिए जी हाँ, दिग्विजय सिंह ने सीधा आरोप राजस्व मंत्री गोविंद राजपूत पर लगाते हुए कहा कि उनके इशारे पर दलितों के मकान पर बुलडोजर चढ़ा दिया गया है, क्योंकि वे मंत्री से डरते नहीं हैं। दोपहर में दिग्गी रैपुरा गांव भी पहुंचे थे। दिग्विजय सिंह ने सीधा आरोप राजस्व मंत्री गोविंद राजपूत पर लगाते हुए कहा कि उनके इशारे पर दलितों के मकानों पर बुलडोजर चढ़ा दिया गया क्योंकि वे मंत्री से डरते नहीं हैं। दोपहर में दिग्गी रैपुरा गांव भी पहुंचे थे। दिग्विजय सिंह ने प्रदेश के राजस्व एवं परिवहन मंत्री गोविंद राजपूत पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा कि जो दलित उनसे डरे नहीं, इसलिए उनके मकानों को अतिक्रमण बताकर बुलडोजर चलवा दिया गया। दिग्विजय सिंह गुरुवार दोपहर सागर जिले के सुरभी विधानसभा के रैपुरा गांव पहुंचे थे। यहां प्रशासन द्वारा अतिक्रमण हटाने के कार्रवाई के बाद मलबे में तब्दील मकानों को देखा और ग्रामीणों से बातचीत कर स्थिति को जाना। दिग्विजय सिंह ने बताया कि लोगों का कहना है कि वे 50 साल से अधिक से यहां रह रहे हैं, बिना नोटिस दिए सीधे घर और गृहस्थी पर बुलडोजर चला दिया, गृहस्थी का सामान तक नष्ट कर दिया, सामान निकालने का मौका तक नहीं दिया। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराएंगे आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।